हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। चलिए, बहुत ही मज़ा आ रही होगी आपको Trigonometry पढ़ने में। हाँ, आई होप ऐसा मुझे लग रहा है, लगना नहीं, और आपको प्रिपेयर होना भी है इस लेवल में। तो चलिए, आज Trigonometry का कौन सा कंसेप्ट, नया कंसेप्ट स्टार्ट हो रहा है, चतुर्थांश। हाँ, QUADRANT। ये बहुत ही बिंदास, बहुत ही लाजवाब कंसेप्ट है। हम आपको इसका प्रूफ बताएँगे, रटने को नहीं बोलेंगे। हाँ, तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बाद पढ़ाई पे ध्यान देते हैं ना, फोकस अपना पढ़ाई पे हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। इसके साथ साथ हाँ आप शेयर भी तो करिए, क्योंकि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड, हाँ, और भी कई लोग जो जुड़ने चाह रहे हैं ऐसे फ्री प्लेटफॉर्म से, तो उनको ज़रूर आप जोड़िए। फ्री शिक्षा मिल रही है तो भाई सबको आप डिवाइड डिवाइड करिए और मल्टीपल टाइम उसको ऐड कराइए। चलिए स्टार्ट करें ना। चलो, QUADRANT बहुत ही देखो, सीट सेकंड चल रही है ना। सीट सेकंड में प्रीवियस ईयर क्लास में हमने कहाँ तक इसको फाइनल किया था, ये हमने इसमें बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट आपको बताया था कि क्या कोई भी आपको ऐसी सिचुएशन बन जाए जहाँ पे आपके क्या क्लास टेंथ में बहुत ही क्वेश्चन सॉल्व की थी ना, हाँ, क्वाड्रिक इक्वेशन कहीं भी ये बन जाए तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको मैंने एक ही बार में x की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। बेसिक से नहीं जाना है। क्या बताया था प्रीवियस ईयर क्लास में, आपको बेसिक देखना है तो प्रीवियस ईयर क्लास को आपको देखना पड़ेगा, अभी आपको नहीं बताएँगे यहाँ पे। इसको बहुत ही आपको बेसिक तरीके से हमने सॉल्व कराना बताया था ऐसी क्वेश्चन को। और हालाँकि कोई भी क्वेश्चन हो, आप कितनी भी टफ हो, दो लाइनों में आप x की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। पहले तो उसको अरेंज कीजिए, लेट कीजिए, इसके बाद x लिखिए, x की वैल्यू तीन स्टेप में निकलती थी। पहले आप दो नंबर ऐसे कोई चूज करिए, यहाँ पे कोई वैल्यू अगर प्लस की है या माइनस की है तो वो आए, इंटू कराने के बाद आपकी ये वाली वैल्यू आए। सेकंड स्टेप क्या थी, इसके जो सैम्बल थे, चिन्ह निशान, उसको आप पलट दीजिए। हाँ, और थर्ड स्टेप क्या थी, थर्ड आपकी ये थी कि एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से, हाँ, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से अगर कोई है तो उससे डिवाइड कराओ, अगर नहीं है तो आप जानते ही वन होता है तो वन से डिवाइड कराओ, करेक्ट। उसके बाद डायरेक्ट एक बार में आपकी x की वैल्यू फाइंड हो जाती थी। हाँ, बहुत ही लाजवाब बिंदास तरीके से। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं कौन सा कंसेप्ट, QUADRANT concept. बहुत ही बिंदास, और हम आपको विथ प्रूफ के साथ बताएँगे। बताया जाता था ना कि ऐसे बताया जाता था कि आपके चार चतुर्थांश QUADRANT आपके चार होते हैं, first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ QUADRANT, करेक्ट। इसके बाद आपको ये बताया जाता था कि फर्स्ट QUADRANT में आपके जितने भी रेशियोज होते हैं, रेशियोज आपके कितने होते हैं, सिक्स रेशियोज, भूले तो नहीं है? हाँ, बहुत ही फेमिलियर हो चुके हैं ना। चलिए, कौन कौन से ratios, sine theta, cos theta, tan theta, sec theta, cosec theta और कॉट थीटा। बहुत ही बेहतरीन। चलिए, आपके सिक्स रेशियोज होते हैं। इसमें बताया जाता था कि फर्स्ट QUADRANT में आपके, मेरे भाई फर्स्ट QUADRANT में आपके सारे पॉजिटिव होते हैं, हाँ बताया गया है। चलिए, इसके बाद सेकंड QUADRANT में आपसे बोला जाता था कि आप बस रट लीजिए भाई, हाँ अब आपको रटना नहीं, अभी आपको बता रहे हैं अपना पुराना फंडा, उसके बाद नया फंडा तो आपको बताएँगे कि अभी तक आपने जनरली ज़्यादातर सभी बच्चों ने ऐसे याद किया हो जाएगा कि फर्स्ट QUADRANT में अपने सारे सारे सिक्स रेशियोज होते हैं, सारे होते हैं क्या, पॉजिटिव, हाँ सारे होते हैं आपके पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव। सेकंड में आपका ट्रिक के माध्यम से याद की थी ना, हो सकता है आपने कोई और ट्रिक याद की हो, पर मैंने ऐसे याद किया था, oil all sugar to coffee, add sugar to coffee, correct. मैंने दो से तीन अलग-अलग अपने निकाल के स्टोरी में याद किया था, हो सकता है किसी ने किसी स्टोरी से याद किया हो, हाँ डजेंट मैटर, पर याद होना चाहिए ना। चलिए, एड शुगर, हाँ शुगर मतलब साइन थीटा और इसका रेसिप्रोकल क्या होता था, कॉसेक थीटा, हाँ कॉसेक थीटा, केवल ये आपके पॉजिटिव होते थे सेकंड QUADRANT में। थर्ड QUADRANT में कैसा था कि add sugar to tan theta और इसका रेसिप्रोकल आपका कॉट थीटा, ये दोनों पॉजिटिव होते थे, बाकी आपके चार बचे हुए निगेटिव होते थे, करेक्ट। इसके बाद फोर्थ QUADRANT में आपका एड शुगर टू कॉफी, हाँ कॉस थीटा और इसका रेसिप्रोकल आपका क्या होता है, सेक थीटा, हाँ सेक थीटा। ओनली आपके फोर्थ QUADRANT में ये ही दोनों पॉजिटिव होते हैं, हाँ बाकी बचे हुए आपके निगेटिव। अभी तक तो ये तो फ-, था आपका पुराने धर्रे से, पुराने अपने विचारों से चल रहे थे, पर हम आपको अब बताएँगे कि ये रेशियोज इनमें सारे पॉजिटिव होते हैं फर्स्ट QUADRANT में, सेकंड QUADRANT में आपका साइन और कॉसेक ही पॉजिटिव होता है, बाकी सारे क्यू निगेटिव होते हैं। थर्ड QUADRANT में ऐसी बात की जाए तो टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी क्यू निगेटिव होते हैं। ऐसे ही फोर्थ QUADRANT की बात की जाए तो कॉस और सेक ही पॉजिटिव होता है, बाकी बचे हुए क्यू निगेटिव होते हैं। ये कभी जानने की हाँ इच्छा की ना की हो तो कोई दिक्कत नहीं, हम तो आपको बताएँगे। चलिए प्रूफ के साथ आज वो समय आ गया है जो आपका बिल्कुल प्रूफ मिलेगा। अभी तक तो आपने बस रट लिया था रैंडमली, करेक्ट, पर आज के बाद आपको रटना नहीं पड़ेगा। ऐसा बिल्कुल आपको रामबाण बताएँगे कि आजीवन अब कभी भी आप भूल नहीं पाएँगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, QUADRANT को समझते हैं।
एक क्लास आपकी लगेगी पूरी ये पूरी QUADRANT को समझने में। हाँ, एक घंटे की क्लास आपको लग जाएगी पूरी QUADRANT के, बेसिक से एडवांस तक पूरा QUADRANT इसमें खत्म कर देंगे। इसके बाद दबा के भाई इस पे क्वेश्चन करेंगे, कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कंसेप्ट के साथ इस एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज में अपने ढेर सारे क्वेश्चन है जिसमें आपकी क्लियरिटी आएगी और एक्यूरेसी मेंटेन होगी। करेक्ट। तो धैर्य बनाए दिए, पेशेंस के साथ चलते अपना QUADRANT स्टार्ट करते हैं, चतुर्थांश। चलिए हेडिंग डालिए पहले QUADRANT। हाँ, QUADRANT, QUADRANT हिंदी मीनिंग होती है चतुर्थांश। करेक्ट। चलिए अब समझते हैं QUADRANT होता क्या है। एक बार आप पहले सिंपल सा फिगर बनाते हैं और QUADRANT को समझते हैं फिर से। चलिए कोऑर्डिनेट एक्सेस बनाते हैं। हाँ, कोऑर्डिनेट एक्सेस बनाते हैं प्लेन फिगर में, जो कि आपका बन के रेडी हो गया। करेक्ट। ये आपका कोऑर्डिनेट एक्सेस है। इसके बाद इसको क्या कहते हैं, ये आपका एक्स है, ये आपका एक्स डैश है एजेंटेड, ये आपका वाई है और ये वाई डैश। करेक्ट। इसके बाद इस QUADRANT में आपने कुछ नंबर लिखे हुए देखते थे ना, हाँ, कहाँ पे प्लस होता था, कहाँ पे माइनस होता था, बिल्कुल बेसिक से आपको बताने जा रहे हैं। हर एक पॉइंट पे आप ध्यान दीजिएगा। ये एक्स और ये एक्स डैश, वो अपर साइड जा रहे हैं वाई और लोअर साइड जा रहे हैं तो वाई डैश, ऐसे समझिए। ये आप ऐसे खड़े होइए, इसके बाद देखिए ये आपका राइट हैंड है और ये आपका लेफ्ट हैंड है। हाँ करेक्ट। और राइट हैंड के इस साइड जाएंगे तो आपका positive value, left hand side जाएंगे तो निगेटिव वैल्यू। करेक्ट। इसके बाद आप अगर अपर साइड जाएंगे तो पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी आपकी, और अगर निगेटिव नीचे, समझ रहे हैं ना, नीचे जाएंगे तो आप माइनस में चले जाएंगे। करेक्ट। चलिए तो इसको कै-, कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे कि मान लो आपका ये वन है, प्लस का वन, करेक्ट, कुछ दूर बढ़े, इसके बाद टू, हाँ वैल्यू आपकी बढ़ रही है, थ्री, रैंडमली ऐसा ही आपको बढ़ता हुआ चला जाएगा। हाँ पॉजिटिव वैल्यू लेकिन इसमें होगी। आज सिमिलरली आप इसमें जब वाई एक्सेस में जाएंगे, हाँ वाई रेखा पे ऊपर जाएंगे लाइन पे, तब आपका क्या होगा, इसमें भी पॉजिटिव वैल्यू रहेगी, one plus two plus three. Correct. अब मैंने क्या बताया, आजा जब इधर आप आएंगे तो आप निगेटिव में हो जाएंगे। हाँ क्या निगेटिव में हो जाएंगे। चलिए minus one minus two minus three, correct. आजा इसमें जब y dash में नीचे आएंगे तब आपकी वैल्यू भी निगेटिव हो जाएगी, minus one, minus two, minus three, correct. ये आपका बस बेसिक है, अभी समझा रहे हैं, बता रहे हैं। इसके बाद आप देखेंगे कितने अच्छा कंसेप्ट के साथ आपको बताएंगे हर एक चीज टू the point, एक भी आपको पॉइंट की ऐसा नहीं होगा कि जो क्लियर ना हुआ हो जब आपको आगे बताएंगे। हाँ, तो थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं इसके बाद। ये अच्छा ऐसे बनाते थे ना, चलिए बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद अब सेकंड फिगर बनाते हैं, उसमें आपको रेंज भी बताएंगे, व-, हाँ वैल्यू भी बताएंगे कैसे पुट करते हैं, और माइनस प्लस होता है तो क्यों होता है। बस नेक्स्ट आपका वही डाउट क्लियर करने वाले। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आप फिर से एक बार QUADRANT बनाइए, बहुत ज़रूरी है QUADRANT बनाना समझने के लिए। चलिए बना लिया बहुत ही बेहतरीन तरीके से। इसके बाद हम क्या इसमें देखेंगे, इसमें देखेंगे इसकी रेंज। हाँ क्या रेंज। उससे पहले आप यहाँ पे इस डब्बे जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ इस पे थोड़ा आप ध्यान दीजिए। जो आपका एंगल होता है थीटा, हाँ इसका जो रेंज होती है कितने डिग्री से कितने डिग्री तक होती है। मैंने ऑलरेडी ज्योमेट्री पोर्शन में आपको पढ़ा रखा है, जिसमें आपको ज्योमेट्री में पॉइंट, लाइंस एंड एंगल, उसमें बहुत ही बेसिक तरीके से आपको एंगल के बारे में जानकारी दी है, करेक्ट। तो आप ज्योमेट्री पार्ट भी उसका देखते रहिए। एडवांस में ही ज्योमेट्री पार्ट ऑलरेडी हम पॉइंट, लाइंस एंड एंगल चार से पाँच क्लास में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में कंप्लीट करवा चुके हैं पहले से ही, तो वो आप देख लीजिए, बेसिक है। इसके बाद बेसिक तो आपको इसमें भी बता देना है। चलिए जो आपकी एंगल की रेंज होती है ना, चलिए रेंज इसी में समझ लेते हैं। चलो बॉक्स हटाइए, इसी में समझ लेते हैं रेंज। ये मान लीजिए अभी आपका प्ले-, हाँ पड़ी हुई लाइन है, ये मान लो आपका जो एंगल है राइट एंगल ट्रायंगल आप एज्यूम कीजिए, ऐसे देखिए ये आपका क्या है राइट एंगल ट्रायंगल एज्यूम किया, ये लो हाइपो की वैल्यू लाइन खींच दो डॉट, तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया जिसमें एक कोण आपका 90 का फिक्स होता है मेरे भाई, करेक्ट। इसके बाद मैंने क्या कहा, मैं, मैं ये कह रहा हूँ एंगल की रेंज देखनी है आपको, क्या एंगल की रेंज, रेंज देखनी है एंगल की क्या होगी, हाँ एंगल की रेंज, करेक्ट। तो देखिए यहां से देखिए अभी आपका जीरो डिग्री है ना, जीरो डिग्री। इसके बाद देखिए अभी आपका जीरो डिग्री है, पर जैसे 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 मान लो कि अभी एक लाइन ये है आपकी सीधी पड़ी जीरो डिग्री, इसके बाद आपने कुछ इसका इंक्लाइनेशन बढ़ाया, मतलब झुकाव बढ़ाया आपने इसका, तो देखो जैसे जैसे आप रेखा को पकड़ के ऐसे ला रहे हैं, हाँ ऐसे, वैसे वैसे इसका थीटा का जो मान है, थीटा की जो वैल्यू है वैसे वैसे बढ़ती हुई चली जा रही है। फिर आपने कहा नहीं मैं इस एंगल पे बनाऊंगा, तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू कुछ और हो जाएगी, करेक्ट। फिर आप पहुंचे ऐसा प-, हाँ सीधा, तो यहाँ पे आपका पूरा 90 वैल्यू हो गई। इसके बाद आपने और किया तो आप 90 से थोड़ा ज़्यादा बढ़ गए, तो जैसे जैसे आप बढ़ रहे हैं तो थीटा का जो इंक्लाइनेशन है, झुकाव, वो भी तो बढ़ता हुआ चला जा रहा है। मतलब कहने का ये मतलब हुआ, जैसे आप बढ़ रहे हैं ऐसे तो थीटा की वैल्यू बढ़ती हुई चली जा रही है। और कितना ज़ीरो डिग्री से आप ऐसे ही करते करते आएँगे और कहाँ फिर से आ जाएँगे आप पूरा घूम गए कितना 360 डिग्री। ये बात समझ में आई? तो जो थीटा की रेंज होती है अपनी, वो कितनी होती है? थीटा की जो रेंज होती है ज़ीरो डिग्री से स्टार्ट होती है और 360 डिग्री तक पूरा घूमता है। करेक्ट? चलिए और एक बार समझा दे रहे हैं। हाँ ये हाँ रेंज वाली बात हो गई, कितनी? ज़ीरो डिग्री से 360 डिग्री तक होता है। बहुत ही बेहतरीन, इसको उठाइए और यहाँ पे शिफ्ट कीजिए। चलो ये तो क्या होगी रेंज की बात, ज़ीरो डिग्री से 360 डिग्री। अब इसमें आप कोऑर्डिनेट एक्सेस में आपको समझा रहे हैं कैसे होगा। चलिए तो यहाँ पे देखिए आप पढ़ कौन सा कंसेप्ट रहे हैं, QUADRANT. हाँ QUADRANT. तो ये वाला आपका कौन सा QUADRANT है? ये आपका है फर्स्ट QUADRANT. हाँ फर्स्ट फर्स्ट QUADRANT, करेक्ट। ये आपका कौन सा QUADRANT है? ये है आपका सेकंड, नहीं इससे पहले हम आपको पहले थीटा की रेंज ही बता दें। चलो हाँ थीटा की रेंज पहले बात की जाए, उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पे आपको QUADRANT और थीटा दोनों साथ में बता देंगे, ये बेटर रहेगा। चलिए हाँ इसमें हम रेंज की बात करें, जो इसमें रेंज होगी ना, ये देखिए ज़ीरो डिग्री से स्टार्ट हुई और कहाँ पे पहुँचे आप? 90 डिग्री पे, करेक्ट। कहाँ पहुँचे आप? 90 डिग्री में। तो यहाँ पे जो इसकी रेंज हो जाएगी, हाँ इसकी जो यहाँ पे रेंज हो जाएगी वो कितनी होगी? रेंज कितनी होगी? ज़ीरो से 90 डिग्री। हाँ ज़ीरो से 90 डिग्री। बात समझ में आई? यहाँ पे इसकी रेंज क्या हो जाएगी? ज़ीरो से 90 डिग्री। बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद ये बात समझ में आई, बहुत ही बेहतरीन। ये आपका इस वाले QUADRANT पे आते हैं, तो यहाँ पे जो आपकी रेंज हो जाएगी, देखिए यहाँ पे जो आपकी रेंज हो जाएगी, देखिए अभी तो आप कहाँ ज़ीरो से 90 तक पहुँचे, करेक्ट, ज़ीरो से 90 तक, फिर आपने क्या किया 90 के मल्टीपल में या फिर से घूमे, तो यहाँ पे आगे कहाँ स्ट्रेट लाइन में, कहाँ 180 डिग्री, ये आपकी क्या है स्ट्रेट लाइन, करेक्ट। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे आपकी जो रेंज हो जाएगी ये क्या हो जाएगी, एक सौ आ सॉरी नब्बे डिग्री से 180 डिग्री तक, इसका यहाँ तक का इलाका इसी का होगा, करेक्ट। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे और नीचे आइए, तो अभी तो आप 90 90 टू टाइम हो गए, ये भी इतने 90 तक आ गया। फिर इसके बाद आपने और 90 एक एंगल घूम लिया, करेक्ट। तो यहाँ पे इसकी रेंज क्या हो जाएगी, यहाँ पे जो है इसकी रेंज हो जाएगी, अभी आप 180 तक, तो यहाँ हो जाएगा 180 से और आगे बढ़े आप तो कहाँ आ गए 270 तक, 180 से 270 तक यहाँ पे इसकी ये रेंज हो जाएगी।
इसके बाद इसके बाद ये जब इस वाले पार्ट में है तो इसकी रेंज क्या हो जाएगी? अभी देखिए 90 90 90 फिर आपने सोचा कि और थोड़ा बढ़ते हैं ना भाई, फिर से चलते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो इसकी रेंज हो जाएगी, रेंज हो जाएगी वो क्या हो जाएगी? 270 से अब और आगे अब बढ़े, हाँ 270 डिग्री से लेके और कहाँ तक का इसका दायरा होगा? 360 डिग्री, 360 डिग्री। ये बात होगी किसकी? रेंज की। हाँ ये किसकी बात होगी? रेंज की अपने। अब आपने रेंज को समझ लिया कि किसकी, हाँ किसका कौन सा किंग का दायरा किस एरिया तक या कहाँ तक है, ऐसे समझ लीजिए आप, ठीक है। अब इसके बाद इसको चलो यहीं पे बना देते हैं, अब अच्छे से बन गया QUADRANT, यहीं पे आपको कर देते हैं। ये आपका कौन सा पार्ट है? ये आपका है फर्स्ट QUADRANT, हाँ फर्स्ट QUADRANT, करेक्ट। जहां पे इसकी रेंज क्या हो जाएगी? जीरो डिग्री से 90 डिग्री तक इसका यहाँ पे दबदबा यहाँ पे रहेगा, और उसको आप पहले तो ब्रैकेट में लगाइए, हाँ ये वाला, ये तो आपने रेंज की बात की थी ना, ये ये आप रेंज की बात है, पूरे इंक्लाइनेशन जीरो से कहाँ तक जाता है? जीरो से 360 डिग्री तक। इसके बाद, इसके बाद ये आपका कौन सा हो गया? ये फर्स्ट QUADRANT, ये आपका है सेकंड, सेकंड QUADRANT, करेक्ट। और ये आपका कौन सा QUADRANT है? ये वाला है आपका थर्ड QUADRANT, हाँ थर्ड, थर्ड QUADRANT, ये आपका होगा थर्ड QUADRANT। और ये आपका कौन सा? ये आपका फोर्थ QUADRANT, हाँ चौथा चतुर्थांश, हिंदी मीनिंग हो गया फोर्थ QUADRANT। चलिए यहाँ पे हमने ये जाना कि भाई यहाँ पे हमने देखा इसकी थीटा की range QUADRANT, first QUADRANT, second QUADRANT, third QUADRANT और ये आपका फोर्थ QUADRANT, फोर्थ चतुर्थांश। इसके बाद हमने साथ ही साथ इसकी रेंज भी देख ली। फर्स्ट QUADRANT में इसकी रेंज क्या होगी? जीरो से 90, 90 से 90 तक रहेगी, 90 से ज्यादा नहीं, करेक्ट। 90 तक ही इसकी वैल्यू फिक्स है, वहां तक इसकी क्षमता है। सेकंड QUADRANT में 90 से 180 तक, थर्ड QUADRANT में 180 से 270 तक, फोर्थ QUADRANT में 270 से 360 तक। ये बात हो गई आपकी QUADRANT और रेंज की। इसके बाद, इसके बाद और इसी में आप देख लीजिए कि एक बात और जानते हैं ना कि फर्स्ट QUADRANT में आपके, हाँ, ऑल पॉजिटिव होते हैं। क्या? ऑल पॉजिटिव। जो आपके सिक्स रेशियो होते हैं फर्स्ट QUADRANT में ऑल पॉजिटिव होते हैं। साथ ही साथ लिख लेते हैं एक ही स्लाइड में, याद रहेगा, नोट्स बनाने में भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद सेकंड QUADRANT में ट्रिक के साथ पढ़ाता है, ऐड ऐड, ये आपके ऑल पॉजिटिव है ना। इसके बाद देखो ये आपका सेकंड QUADRANT में ऐड शुगर, हाँ, और इसमें आपके साइन थीटा और कॉसेक थीटा, ओनली ये दोनों आपके क्या होंगे, पॉजिटिव, ओनली ये दोनों आपके पॉजिटिव होंगे, करेक्ट। बाकी आपके चार बचे हुए निगेटिव होंगे। थर्ड QUADRANT की बात की जाए तो मेरे भाई थर्ड QUADRANT में आपके ऐड शुगर टू टी, हाँ, टेन थीटा और टेन थीटा और इसका रेसिप्रोकल होता है आपका कॉट थीटा, ओनली ये दोनों आपके पॉजिटिव रहेंगे, बाकी आपके बचे हुए रेशियोज निगेटिव रहेंगे। ऐड शुगर टू कॉफी, हाँ, फोर्थ QUADRANT में कॉस थीटा और इसका रेसिप्रोकल होता है आपका सेक थीटा, ओनली ये दोनों आपके पॉजिटिव रहेंगे, बाकी आपके बचे हुए निगेटिव। क्लू वर्ड कैसे देखते थे? क्लू वर्ड भाई हम ऐसे देखते थे ना कि ऑल, हाँ ऑल या ऐड शुगर टू, हाँ टू कॉफी, करेक्ट, ऐसे ही तो देखते थे ना, ऑल या add all sugar to coffee या add sugar to coffee, clue word होता था ना। चलिए तो इसको आप ए लिखिए, केवल ओनली ए। इतनी बात समझ में आनी चाहिए, यहाँ तक किसी भी को, यहाँ तक किसी को, यहाँ तक इस वाले पॉइंट तक दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को भी। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेसिक तरीके से आपको बताया गया। इसके बाद बात आती है कि एक एक QUADRANT आपको उठाते हैं, एक एक QUADRANT आपको हर एक QUADRANT के बारे में भरपूर जानकारी मिलेगी। फर्स्ट QUADRANT से चलेंगे और फोर्थ QUADRANT पे एंड करेंगे, करेक्ट। चलिए ये आप फिर से अच्छे से रिवाइज कर लेना। चलते हैं नेक्स्ट। हाँ, कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाइए आप। चलिए हाँ, तो बताइए मेरे भाई, ये आपका कौन सा है? फर्स्ट QUADRANT। हाँ फर्स्ट, और फर्स्ट QUADRANT में आपके सारे ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव, इतना तो जानते हैं। और फर्स्ट QUADRANT में इसकी रेंज क्या होती है? हाँ, इसकी जो रेंज होती है ना, नीचे लिख लीजिए आप, फर्स्ट QUADRANT में फर्स्ट QUADRANT की जो रेंज होती है, रेंज वो कितनी होती है? जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री तक, करेक्ट, जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री। ये बात हो गई आपकी रेंज की। ये बात किसकी हो गई आपकी रेंज की। बात समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद अब आपके रेशियोज जो होते हैं, सारे रेशियोज एक बार पहले आप नोट डाउन कीजिए, सारे रेशियोज एक बार आप नोट डाउन कीजिए पहले। तो रेशियोज लिखते हैं ना, चलिए साइन थीटा, साइन थीटा, और देखिए थीटा इसलिए लिखा आपको समझ, साइन थीटा पर अब थीटा की वैल्यू यहाँ पे क्या है, जीरो माइनस नाइन्टी डिग्री, मतलब क्या हो, जीरो से नाइन्टी डिग्री, ये माइनस नहीं, ये बिलोंग कर रहा है कि इतने के इतने बीच में आपका इसका दायरा रह सकता है। तो थीटा की जगह पे आप क्या लिखेंगे, थीटा की जगह पे मेरे भाई लिखेंगे थीटा साइन थीटा, हाँ साइन नाइन्टी माइनस थीटा। देखो ऐसे लिखेंगे। अभी तो ये क्या थी इसकी रेंज की बात, जो इसकी रेंज थी ना, कहाँ था, जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री तक इसका फैलाव था, इसका दबदबा था। इसके बाद यहाँ पे आप थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे, साइन नाइन्टी हाँ माइनस थीटा, क्योंकि जो आपकी थीटा की वैल्यू होगी अगर नाइन्टी से ज़्यादा है, हाँ, तो वो ऑलरेडी नाइन्टी से घट जाएगी। समझ पाए ना, साइन नाइन्टी माइनस थीटा इक्वल में क्या होगा। चलिए उसके बाद रेशियो से लिख देते हैं, इसके बाद आपको विधिवत तरीके से बताना भी तो है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा, उसके बाद देखिए कॉस, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होगा इक्वल में, tan, tan ninety minus theta, cosec ninety minus theta, sec ninety minus theta, के बाद कॉट, कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, करेक्ट। इसके बाद इतना लिख लिया। अब आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट स्लाइड में एक चीज बताने जा रहे हैं, वो अगर आपको नहीं पता है तो फिर इसकी वैल्यू आप सही से नहीं बता पाएँगे, करेक्ट। तो देख लेते हैं क्या क्या आपको, हाँ वो आपको पता होना ही चाहिए। चलिए चलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप नोट्स बना के इसको कर लेना, इंपॉर्टेंट नोट्स आपको पहले ही मैं लिख दे रहा हूँ।
इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट और वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अगर आपको ये चीज़ नहीं पता है तो फिर आगे इस बेस में आप आंसर नहीं दे पाएंगे। चलिए वो क्या है समझिए। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, तो सबसे पहले आपको कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब समझना पड़ेगा मेरे भाई। क्या कॉम्प्लीमेंट्री? चलिए हाँ, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब समझा रहे हैं आपको। क्या कॉम्प्लीमेंट्री मतलब पूरक या कोटिपूरक। तो इसको ग्राफ के माध्यम से आपको समझाएंगे, हम आपको बिल्कुल ट्रिक के माध्यम से सारी चीज बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे आप लिखिए साइन थीटा और इसी के सामने यहाँ पे लिखिए आप कॉस थीटा, इससे थोड़ा सा हट के आप लिखिए यहाँ पे टेन थीटा, इसके बाद इससे थोड़ा सा हट के लिखिए आप यहाँ पे sine cos tan cot theta, फिर इसी के पैरेलल लिखिए आप यहाँ पे सेक थीटा, क्या सेक थीटा, इसके पैरेलल लिखिए आप यहाँ पे कॉसेक थीटा, क्या कॉसेक थीटा, करेक्ट। इसके बाद इसके बाद हाँ इसको ऐसे ऐसे करके एक ग्रुप बना दीजिए, है ना, चलिए, क्योंकि ये, ये आपस में फिर भग ना पाए। इसके बाद समझ क्या रहे हैं कॉम्प्लीमेंट्री, और कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब ये होता है कि कौन किसके कॉम्प्लीमेंट्री में है। तो साइन का कॉम्प्लीमेंट्री आपका हो जाएगा कॉस थीटा और कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा साइन थीटा, आपस में दोनों रिवर्स का ट्रूथ रहेंगे। और टेन का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा आपका कॉट थीटा, और कॉट का कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा आपका टेन थीटा। सेक का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा कॉसेक थीटा, और कॉसेक का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा सेक थीटा। इसीलिए आपके दोनों तरफ मैंने एरो लगा दिए, करेक्ट। तो यहां से आप लिख सकते हैं ना कि साइन का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, साइन थीटा का complementary is equal to cos theta, और cos theta complementary is equal to sine theta, दोनों आपस में इक्वल रहेंगे। टेन थीटा का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, टेन थीटा कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा कॉट थीटा, करेक्ट। और कॉट थीटा कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा टेन थीटा। सेक थीटा का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, सेक थीटा कॉम्प्लीमेंट्री होगा cosec theta, cosec theta, cosec theta complementary क्या होगा सेक थीटा, करेक्ट। इसके बाद इसको छोटा कीजिए और आप ग्राफ, इस ग्राफ को छोटा करके आप साइड में लगाए, क्योंकि इसी में आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बतानी है मेरे भाई। हाँ चलिए, ये तो आपकी कॉम्प्लीमेंट्री की बात हो गई। हाँ कॉम्प्लीमेंट्री की, इसको भी उठाइए और यहाँ पे लगाइए।
चलो समझ पाए ना, बहुत ही हाँ बिल्कुल ट्रिक के माध्यम से बताएंगे, आप भूल नहीं पाएंगे। इसके बाद, इसके बाद आप एक और बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स बना के लिखना है आपको कि ये कॉम्प्लीमेंट्री कब लिखेंगे हम। हाँ ये याद रखना कि साइन का रेसिप्रोकल मत लिख देना यहाँ पे कॉसेक थीटा, यहाँ पे बात हो रही है QUADRANT, और QUADRANT के कंसेप्ट पे आपको क्या चलता है, हाँ कॉम्प्लीमेंट्री। बात समझ में आने, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लिखना है, जैसे देखिए अगर 90 का, अगर 90 का ऑड मल्टीपल है, हाँ मतलब कि देखो ये आपकी रेंज क्या होती थी 90, हाँ 90 90 90, तभी तो 90 90 90 4 time is equal to 360 degree, हाँ रेंज इसकी। तो देखिए 90 का अगर ऑड मल्टीपल हुआ तो क्या होगा, 90 का अगर इवन मल्टीपल हुआ तो क्या होगा, 90 का अगर ऑड मल्टीपल हुआ तो क्या होगा, और 90 का अगर मेरे भाई इवन मल्टीपल होगा तो क्या होगा इक्वल में, करेक्ट। तो देखिए यही आपको समझाने जा रहे हैं हम। 90 का ऑड मल्टीपल कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर आप इसी को नाइन, 90 से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी 1, जो कि अपने आप में ऑड नंबर है, करेक्ट। ये आपका क्या हो जाएगा 180, 180। अब जब आप इसमें 90 से डिवाइड करेंगे तब आपका कौन से रिमाइंडर कितना आएगा आपका 2, जो कि आपका पॉजिटिव वैल्यू है। क्या पॉजिटिव वैल्यू, ये 1 आपका निगेटिव वैल्यू। आज सिमिलरली ये वाले भी क्या हो जाएगा आपका, हाँ ये भी आपका हो जाएगा निगेटिव वैल्यू, हाँ ये आपका क्या हो जाएगा 90 का 4 टाइम मल्टीप्लाई करें ये आपका हो जाएगा पॉजिटिव वैल्यू। ये बात समझ में आई, करेक्ट। तो इसी का आपको कंक्लूजन समझाने जा रहे हैं हम, इसी का कंक्लूजन समझाने जा रहे हैं। चलिए 90 का ऑड और 90 का इवन मतलब समझ गए ना। चलिए अगर 90 का, हाँ चलिए लैंग्वेज भी लिखा देते हैं आपको ताकि आप लंबे समय तक याद रख पाए। चलिए अगर 90 का, हाँ अगर 90 का, 90 का ऑड मल्टीपल हुआ, ऑड मल्टीपल हुआ तो, हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएंगे। हाँ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में, कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो गए, हो जाएंगे, हो जाएंगे। बात समझ पाए ना, कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएंगे अगर 90 के ऑड मल्टी, अगर 90 का ऑड मल्टीपल हुआ, ऑड कहने का मतलब इन द सेंस कहने का ये हुआ अगर 90 का, हाँ अभी बताया ना, अगर 90 का ऑड मल्टीपल हुआ, ये बात समझ, 90 का ऑड मल्टीपल है ना, चलिए 90 से डिवाइड कीजिए, वैल्यू क्या आएगी आपकी 1, रिमाइंडर 1, जो कि अपने आप में विषम संख्या है। हाँ तो 90 का ऑड मल्टीपल ये, इससे आसान लैंग्वेज आपको नहीं लिखा सकते, ठीक है। तो मेरे भाई थोड़ा सा ध्यान दें, अगर 90 का, अगर 90 का ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएंगे, बदल जाएंगे। कौन से कॉम्प्लीमेंट्री, साइन अगर हुआ तो कॉस को, टेन हुआ तो कॉट, सेक हुआ तो कॉसेक। और एक पॉइंट लिख लीजिए आप, हाँ ये आपका पहला पॉइंट और ये आपका दूसरा पॉइंट। अगर 90 का, हाँ अगर 90 का, अगर 90 का इवन मल्टीपल, इवन मल्टीपल हुआ तो, हुआ तो नो चेंज, हाँ नो चेंज। अगर 90 का इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज। चलिए इसको भी समझ लेते हैं कैसे इवन मल्टीपल। अगर 90 का इवन मल्टीपल मतलब कि 90 इंटू टू, करेक्ट, तो देखिए अपने आप में 180 है और 180 को आप जब 90 से डिवाइड करेंगे तो 2 आएगा विषम वैल्यू, जो कि अपने आप में एक हाँ पॉजिटिव वैल्यू है, करेक्ट। अगर 90 का इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज, साइन साइन में रहेगा, कॉस कॉस में रहेगा, टेन टेन में ही रहेगा, सेक सेक में रहेगा, कॉसेक कॉसेक में रहेगा, कॉट कॉट में ही रहेगा। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। ये आपके समझो QUADRANT चैप्टर के QUADRANT कंसेप्ट के, Trigonometry के QUADRANT कंसेप्ट का समझो पूरा का पूरा निचोड़ एक ही पेज में आपको समझा दिया गया। हाँ इसको आप स्टार बना के भाई लिख लेना, हाँ जो कि आपको ये दोनों लैंग्वेज याद ही होनी चाहिए। चलिए समझ लिया ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद मेरे भाई इसको आप सेट कीजिए ऊपर। हाँ आप पढ़ रहे थे ये QUADRANT, करेक्ट। तो इसमें दो बातों का आपको ध्यान देना है कि QUADRANT कौन सा है, इसके बाद हाँ ये 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल, यही तो आपको बताया। QUADRANT कौन सा है, ठीक है, वो तो आपको पता चल जाएगा रेंज के हिसाब से, करेक्ट। इसके बाद ये पता लगा 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। चलिए बहुत ही स्पीड में अब चलते हैं आगे बात करते हैं। चलो देखिए सब फर्स्ट QUADRANT है और फर्स्ट QUADRANT में आपके भाई मेरे सारे क्या होते हैं, पॉजिटिव।
हाँ तो यहाँ पे निगेटिव होने का कोई चांस ही नहीं। तो सबसे पहला पॉइंट क्या याद रखना है कि QUADRANT कौन सा है। हाँ फर्स्ट QUADRANT है तो फर्स्ट QUADRANT में आपके सारे रेशियो क्या रहेंगे, पॉजिटिव, सारे रेशियो रहेंगे पॉजिटिव। इसके बाद सेकंड बात आपको क्या देखनी है कि ये 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। तो देखिए 90 जो अपने आप में है क्या है, 90 जो अपने आप में है 90 का न, ना अपने आप में क्या है, ऑड मल्टीपल, ऑड मल्टीपल। और ऑड मल्टीपल में मैंने क्या कहा, ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएँगे। हाँ तो चलिए 90 का ऑड मल्टीपल है तो साइन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, हाँ कॉस थीटा में, करेक्ट। तो ये सारे अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होंगे, क्यों, क्योंकि ये ऑड मल्टीपल है, करेक्ट। तो साइन किसमें चेंज हो जाएगा आपका, कॉस थीटा में, कॉस किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री साइन थीटा में, टेन किसमें चेंज हो जाएगा कॉट थीटा में, सेक किसमें, कॉसेक किसमें चेंज होगा सेक थीटा में, सेक थीटा किसमें चेंज हो जाएगा कॉसेक थीटा में, और कॉट अपने कॉम्प्लीमेंट्री टेन थीटा में चेंज हो जाएगा। बात समझ में आए, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब मेरे भाई। चलिए ये बात समझ में आई, फर्स्ट QUADRANT की बात हो गई। सबसे टू पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको लिखा दिए है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर 90 का ऑड मल्टीपल हुआ, दो बातों का ध्यान देना है भाई इसमें, QUADRANT कौन सा है इससे प्लस या माइनस का पता चलेगा। हाँ QUADRANT कौन सा है इससे प्लस या माइनस का पता चलेगा। इसके बाद सेकंड बात आपको ये याद रखनी है कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। अगर 90 का ऑड मल्टीपल है ये तो ये अपने सारे कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएँगे। अगर 90 का इवन मल्टीपल है सम नो चेंज, हाँ नो चेंज, फिर जैसा है वैसा ही हो जाएगा, करेक्ट। चलिए चलते हैं, फर्स्ट QUADRANT की बात हो गई, अब बनाते हैं सेकंड QUADRANT। हाँ सेकंड QUADRANT, चलिए सेकंड QUADRANT. और सेकंड QUADRANT आपका कौन सा होता है, तो सेकंड QUADRANT आपका ये होता है। ये आपका कौन सा QUADRANT है, ये है आपका सेकंड, हाँ QUADRANT. और इसकी रेंज क्या होती है, 90 डिग्री से 180 डिग्री तक, ये क्या होती है इसकी रेंज, करेक्ट। और इसमें कौन पॉजिटिव होता है कौन माइनस, हाँ निगेटिव होता है, तो इसमें मेरे भाई इसमें आपका add sugar sine theta.
और इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? कॉसेक थीटा। हाँ ये दोनों अपने आप में किंग होते हैं इसमें। हाँ ये दोनों केवल पॉजिटिव होते हैं, बाकी आपके नेगेटिव होते हैं। इतनी जानकारी तो पता है ना, बहुत ही बिंदास। इसके बाद आपको क्या 90 से 180 करेक्ट? तो इसमें दो पार्ट में आपको ब्रेक करके पढ़ना पड़ेगा इसको, ठीक है। इस लैंग्वेज को यहाँ पे फिर से लिखिए। यहाँ पे जो इसकी रेंज होती है क्या, इसकी जो रेंज, इसकी रेंज कितनी होती है? 90 डिग्री से 180 डिग्री तक। ये माइनस नहीं भाई, 90 से 180 तक, करेक्ट। चलिए, तो इसको दो पार्ट में आपको ब्रेक करके पढ़ना पड़ेगा। कितने? टू पार्ट में। तो कौन कौन से पार्ट है देखिए, एक तो आपका ये हो जाएगा 90 प्लस थीटा, करेक्ट। सेकंड क्या हो जाएगा 180 माइनस थीटा, क्योंकि मेरे भाई अगर कोई वैल्यू 90 से कम है, हाँ 90 से कम है तो उसमें कुछ जोड़ के आपको 90 से और 180 के बीच में रखना। अगर नाइन 180 से ज़्यादा कोई वैल्यू हो रही है तो थीटा की वैल्यू उससे घटा देंगे, ऑलरेडी वो 90 से 180 के बीच में ही रहेगी, करेक्ट। तो टू पार्ट में इसको ब्रेक करके पढ़ना है। चलिए, एक कौन सा कंसेप्ट हो जाएगा 90 प्लस थीटा, सेकंड कंसेप्ट हो जाएगा आपका 180 माइनस थीटा, करेक्ट। तो एक एक कंसेप्ट को उठा के पढ़ते हैं। सबसे पहला वाला कंसेप्ट आपका क्या है, तो मेरे भाई सबसे पहला कंसेप्ट है आपका 90 plus theta, 90 plus theta, first concept, correct. चलिए, तो रेशियोस लिखिए अपने पहले। तो रेशियोस आपके क्या हो जाएंगे, साइन 90 प्लस थीटा, हाँ equal cos 90 plus theta equal tan 90 plus theta equal, हाँ कॉसेक, कॉसेक 90 प्लस थीटा, हाँ सेक 90 प्लस थीटा इक्वल, हाँ कॉट 90 प्लस थीटा इक्वल में क्या होगा। तो देखिए इक्वल में सटीक रेशियो निकालने के लिए आपको क्या मैंने बताया, दो पॉइंट में मेरे भाई आपको ध्यान देना है। पहला कि ये देखना है कि QUADRANT कौन सा है, इससे माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो देखिए QUADRANT कौन सा है आपका, QUADRANT है आपका सेकंड, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है। हाँ सेकंड QUADRANT में आपका साइन और कॉसेक आपका पॉजिटिव होता है, बाकी आपके सारे क्या हो जाएंगे, बाकी आपके सारे हो जाएंगे निगेटिव। हाँ बाकी आपके सारे हो जाएंगे निगेटिव। ये पहली बात हो गई।
फर्स्ट देखना है QUADRANT कौन सा है, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा, करेक्ट, जो कि आपने पता लगा लिया। सेकंड बात आपको किस पे गौर करना है कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। तो देखिए ये क्या है, 90 का ऑड मल्टीपल है। हाँ ये क्या है, 90 का ऑड मल्टीपल, क्या है, ऑड। तो मैंने क्या बताया, ऑड में अपने चीजें ये कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाएँगी, करेक्ट, कॉम्प्लीमेंट्री में। तो देखिए यहाँ से क्या है, साइन 90 प्लस थीटा, हाँ साइन 90 पर जो 90 है आपका क्या है, ऑड मल्टीपल, तो साइन किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री, कॉस थीटा में। कॉस किसमें चेंज हो जाएगा आपका, साइन थीटा में। टेन किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री, कॉट थीटा में। कॉसेक किसके कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा, सेक थीटा के। सेक किसमें चेंज होगा, कॉसेक थीटा के। और कॉट किसमें चेंज होगा आपका, टेन थीटा में। बात समझ में आए ना, बहुत ही बेहतरीन। अभी आपने कौन सा दो कंसेप्ट पढ़े ना इसमें, 90 प्लस थीटा और एक आपको और पढ़ना है 180 माइनस थीटा, 180 माइनस थीटा। ये आपने फर्स्ट पढ़ लिया। हाँ ये आपका क्या था, फर्स्ट वाला, करेक्ट। अब सेकंड QUADRANT में ही आप सेकंड, हाँ सेकंड QUADRANT में आप सेकंड वाला कंसेप्ट पढ़िए। ये आपका कॉन्सेप्ट कौन सा है, ऐसे लिखिए कॉन्सेप्ट फर्स्ट, करेक्ट। अब चलते हैं कॉन्सेप्ट सेकंड। तो रेशियो लिखिए पहले, रेशियो आपके क्या थे, साइन थीटा, साइन थीटा की जगह पे आप क्या है आपका 180 माइनस थीटा। हाँ अभी आप क्या पढ़ेंगे यहाँ पे, 180, 180, 180 माइनस थीटा, करेक्ट, बहुत ही बेहतरीन। चलिए रेशियो से लिख रहे थे ना, रेशियो लिखे साइन और 180 minus theta equal cos, cos 180 minus theta equal में क्या होगा, tan 180 minus theta, cosec 180 minus theta, sec 180 minus theta, cot 180 minus theta equal में क्या होगा, करेक्ट। अब आपको बता रहे हैं, सबसे पहले तो ये देखना है आपका QUADRANT कौन सा, इस पे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो देखिए सेकंड QUADRANT में, और सेकंड QUADRANT में अपना, सेकंड QUADRANT में अपना साइन थीटा और कॉसेक थीटा आपका पॉजिटिव होता है, बाकी आपके क्या होते हैं निगेटिव, बाकी आपके होते हैं निगेटिव, करेक्ट, बाकी आपके निगेटिव होते हैं। इसके बाद सेकंड बात आपको क्या याद रखनी है कि 90 का ये ऑड मल्टीपल या इवन मल्टीपल है। तो देखिए 180 क्या है, इवन मल्टीपल, हाँ इवन मल्टीपल है ना, इवन मल्टीपल, इवन मल्टीपल पे वैल्यू आपकी नो चेंज, हाँ no change, correct, no change. तो साइन एज इट इज हो जाएगा आपका साइन थीटा, कॉस हो जाएगा आपका कॉस थीटा, और टेन हो जाएगा एज इट इज आपका टेन थीटा, कॉसेक हो जाएगा एज इट इज आपका कॉसेक थीटा, सेक हो जाएगा एज इट इज आपका सेक थीटा। क्यों? क्योंकि ये इवन मल्टीपल है और इवन मल्टीपल पे नो चेंज, ये कॉट हो जाएगा आपका as it is cot theta. इसके बाद, इसके बाद अभी आपने माइनस प्लस का फंडा नहीं समझा, करेक्ट, कि फर्स्ट QUADRANT में आपके सारे पॉजिटिव क्यों होते हैं, तो वो आपको बता दे रहे हैं, वो भी आपको बता दे रहे हैं। चलो हाँ देखिए ये आपका था क्या फर्स्ट QUADRANT, हाँ फर्स्ट QUADRANT, इसको वैल्यू नीचे लाओ और प्रूफ करना ये भी भाई साथ साथ में कि बता दें आपको क्यों पॉजिटिव होते हैं सारे और क्यों निगेटिव होते हैं किस वाले QUADRANT में। चलिए इसमें आप नंबर पुट पुट कीजिए, ये आपका वन हो गया, प्लस का वन ना, टू और ये थ्री। इसमें ट्रिपलेट के माध्यम से आपको यूज करना बताएँगे, करेक्ट। तो सबसे इजी और अच्छा ट्रिपलेट, छोटा ट्रिपलेट कौन सा होता है, तो आपका तीन चार पाँच का होता है, करेक्ट। तो देखिए ये आपका 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, जिसमें हमने बेस को ले लिया थ्री और आपके परपेंडिकुलर की वैल्यू ले ली हमने four, correct, one two three four, और आपकी जो हाइपो की वैल्यू हो जाएगी, करेक्ट, क्या मैंने कहा, यहाँ से आपका ये फोर, यहाँ से जो आपकी हाइपो की वैल्यू हो जाएगी, हाइपो आपका ये, ये ऑलरेडी कितना आ जाएगा आपका फाइव, करेक्ट, जो कि आपने आप में सारे पॉजिटिव हैं, हाँ सारे पॉजिटिव हैं, समझ पा रहे हैं ना, ये सभी वैल्यू क्या है अपने आप में पॉजिटिव, हाँ ये फोर भी आपका क्या है पॉजिटिव, फाइव भी आपका क्या है पॉजिटिव, इसीलिए तो फर्स्ट QUADRANT में आपके सारी वैल्यू क्या होती हैं, रेशियो के फॉर्म में सारी वैल्यू क्या होती है पॉजिटिव, समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए सेकेंड QUADRANT में भी आपको बता दें, भूल गए थे बताना, हाँ तो चलिए यहाँ पे इसको बताते हैं।
क्योंकि हमने कहा था आपको प्रूफ भी कराना ना, तो प्रूफ तो आपको बता देते रहे फिर। चलिए हाँ, इसको उठाइए, यहाँ पे लाइए। ये किसकी बात हो रही थी? सेकंड QUADRANT की ना, बहुत ही बेहतरीन। तो आ देखिए इस वाले में ट्रिपल लीजिए आप, तीन चार पाँच का ही, करेक्ट। ये आपका तीन, ये चार, और ये वाला आपका हो जाएगा देखा पाँच, करेक्ट। तो देखिए मेरे भाई सेकंड QUADRANT में आपका कौन सा पॉजिटिव होता है? आ, देखो कैसे, वो आपने कंसेप्ट पढ़ा ना, पंडित बद्री प्रसाद, हाँ पंडित बद्री प्रसाद। चलिए उनको फिर से याद कीजिए, पंडित बद्री प्रसाद और हर हर बद्री, करेक्ट। तो यहाँ पे देखिए आपने परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है आपकी पॉजिटिव, हाइपो की वैल्यू क्या है आपकी पॉजिटिव, पर मेरे भाई बेस की वैल्यू क्या है यहाँ पे निगेटिव, बेस की वैल्यू क्या है निगेटिव। तो जहाँ कहीं भी इसमें बेस आएगा, जहाँ कहीं भी इसमें बेस आएगा वो आपके रेशियोज क्या हो जाएँगे निगेटिव। तो देखिए इसमें बेस आ रहा है तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी निगेटिव, इसमें बेस आ रहा है तो ये आपके रेशियो की वैल्यू क्या हो जाएगी निगेटिव। पर देखिए इसमें आपका बेस कहीं नहीं आ रहा है, परपेंडिकुलर और हाइपो दोनों क्या है आपस में प्लस, तो ये इसीलिए तो हुआ ना साइन थीटा और कॉसेक थीटा, ओनली ये दोनों क्या होंगे पॉजिटिव। समझ गए ना विथ प्रूफ के साथ, बहुत ही बेहतरीन, समझ गए ना। चलिए इसमें हमने दो कंसेप्ट, आ, दो टुकड़ों में इसको बांट के पढ़ा, क्या एक तो 90 प्लस थीटा और सेकंड क्या है आपका 180 माइनस थीटा, करेक्ट, जो कि हमने दोनों बहुत ही प्रूफ के साथ आप पढ़ चुके हैं। अब फंडा पता चला ना कि क्यों पॉजिटिव होता है क्यों माइनस होता है, ये कंक्लूजन सारे क्लियर हो गया ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद पढ़ते हैं QUADRANT number second, sorry first second तो पढ़ चुके हैं ना भाई मेरे, हाँ फर्स्ट सेकंड तो पढ़ चुके हैं ना, अब QUADRANT नंबर थर्ड पढ़ते हैं। चलिए QUADRANT नंबर थर्ड, तो थर्ड आपका कौन सा, ये वाला QUADRANT होता है ना। चलिए ये आपका कौन सा QUADRANT है, QUADRANT number third, third QUADRANT है। और इसमें जो रेंज होती है क्या होती है इसकी रेंज, इसमें जो इसकी रेंज होती है 180 से 270 डिग्री तक, करेक्ट, ये इसकी रेंज की बात हो गई। और इसमें पॉजिटिव कौन सा होता है, add sugar to, tan theta और कॉसेक थीटा, टेन थीटा और इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाए कॉट थीटा, ओनली ये दोनों पॉजिटिव होते हैं ना, टेन थीटा और कॉट थीटा। इसके बाद इसको भी दो पार्ट में आपको ब्रेक करके पढ़ना पड़ेगा, करेक्ट, इसको भी आपको दो पार्ट में ब्रेक करके पढ़ना पड़ेगा। देखिए एक तो आपका क्या हो जाएगा 180 प्लस थीटा, करेक्ट, सेकंड आपका क्या हो जाएगा 270 माइनस थीटा। बात समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। इसको करिए आप छोटा और QUADRANT के कॉन्सेप्ट को भी मेरे भाई समझते हैं। यहाँ पे लगाइए इसको, करेक्ट ना? थर्ड QUADRANT की बात हो रही, थर्ड QUADRANT अपना ये है। चलिए इसके बाद समझते हैं, इसमें ट्रिपलेट बनाते हैं ना। तो देखिए आपका ट्रिपलेट लिखा है मैंने, ये तीन, ये चार और ये आपका क्या हो जाएगा पाँच। देखिए और थर्ड QUADRANT में आपका कौन पॉजिटिव होता है? थर्ड QUADRANT में आपका टेन थीटा, टेन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव होते हैं, करेक्ट। चलिए याद कीजिए पंडित बद्री प्रसाद, हर हर बदरी, करेक्ट। तो देखिए मेरे भाई यहाँ से कंक्लूजन ये निकलेगा, यहाँ से आपका कंक्लूजन ये निकलेगा टेन और कॉट थीटा आपके पॉजिटिव होने चाहिए, करेक्ट, बाकी आपके निगेटिव। चलिए समझते हैं ना कैसे। तो यहाँ से देखिए आपके, यहाँ से देखिए परपेंडिकुलर आपका थ्री है और बेस आपका क्या है फोर। ये आपका क्या है परपेंडिकुलर, ये है आपका बेस, और हाइपो आपका कितना है फाइव। हाँ ये आपका हाइपो है फाइव। इसके बाद देखिए हाइपो आपकी प्लस की वैल्यू निकलेगी, करेक्ट, माइनस थ्री और माइनस फोर का जब आप स्क्वायर करके रूट करके जोड़ेंगे तो हाइपो की वैल्यू आपकी प्लस की फाइव निकलेगी। आप मेथड लगा लेना क्या, हाइपो का square is equal to perpendicular square plus base का स्क्वायर। पाइथागोरियन प्रमेय के अ, उसके अकॉर्डिंग जाना आपका प्लस का फाइव ही निकलेगा। पर यहाँ पे देखेंगे आप ये कि माइनस थ्री है आपका परपेंडिकुलर की वैल्यू, या यहाँ पे आपका माइनस है फोर। तो देखिए परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है माइनस फोर, करेक्ट, और बेस की वैल्यू कितनी है माइनस का थ्री। तो केवल यही सिंगल ऐसा पार्ट होगा, माइनस से माइनस खत्म हो जाएगा तो दोनों वैल्यू क्या आ जाएंगी पॉजिटिव। तो इसीलिए आपका जहाँ कहीं भी आपका हाइपो नहीं आ रहा है, जिसमें आपका हाइपो नहीं आ रहा है, वो वैल्यू क्या हो जाएंगी, वो रेशियो हो जाएगा आपका पॉजिटिव। समझ पाए ना? तो ये आपका क्या हो जाएगा निगेटिव पार्ट, ये भी आपका हो जाएगा निगेटिव पार्ट, पर ये वाला पॉजिटिव पार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि माइनस माइनस दोनों डिवाइड में कट गए तो पॉजिटिव वैल्यू बचा, करेक्ट। अब इसको दो पार्ट में बच-, पढ़ना है, ये माइनस और प्लस का फंडा तो समझ गए ना मेरे भाई। चलिए हाँ पहले पढ़ेंगे इसमें कंसेप्ट नंबर फर्स्ट। हाँ concept number first, concept number first. चलिए जिसमें आपको पता है क्या, 180 प्लस थीटा पढ़ना है आपको, 180 प्लस थीटा, करेक्ट, 180 प्लस थीटा।
रेशियो से लिखिए अपने, हाँ रेशियो से लिखिए, रेशियो से आपके सिक्स होते हैं ना, फिर से लिखते हैं, नोट डाउन करते हैं, साइन थीटा कॉस थीटा, और थीटा की जगह पे भाई मेरे अब क्या लिखना है आपको, 180 माइनस थीटा, साइन 180 प्लस थीटा, यहाँ पे प्लस थीटा, कॉस 180 प्लस थीटा, टेन 180 प्लस थीटा, कॉसेक 180 प्लस थीटा, सेक 180 प्लस थीटा और कॉट 180 प्लस थीटा, करेक्ट। तो देखिए सबसे पहले इसमें दो बातों का याद रखना, मैंने क्या कहा था कि ये देखिए कि QUADRANT कौन सा है, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो QUADRANT कौन सा है आपका, थर्ड QUADRANT पढ़ रहे हैं ना, थर्ड QUADRANT, और थर्ड QUADRANT में आपका एड्स होगा टू, टेन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव होते हैं, टेन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव, बाकी आपके क्या हो जाएंगे, बाकी हो जाएंगे भाई निगेटिव। चलिए माइनस और प्लस का तो फंडा खत्म हुआ। इसके बाद, इसके बाद आपको ये याद रखना है कि ये 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। तो देखिए 180 जो है ये तो भाई अपने आप में क्या है, इवन मल्टीपल, और इवन मल्टीपल में आपको पता है नो चेंज, हाँ no change, correct, no change. तो एज इट इज आ जाएगा आपका साइन थीटा, करेक्ट, और ये हो जाएगा आपका कॉस थीटा, ये भी आपका एज इट इज हो जाएगा टेन थीटा, ये हो जाएगा आपका कॉसेक थीटा, हाँ ये सिमिलरली आ जाएगा आपका सेक थीटा, क्योंकि इवन मल्टीपल पे नो चेंज, करेक्ट, हो जाएगा आपका कॉट थीटा। समझ पाया ना बात, बहुत ही बेहतरीन। अभी अब QUADRANT नंबर थ्री का फर्स्ट वाला कंसेप्ट आपने पढ़ा 180 प्लस थीटा, अब पढ़ते हैं इसी का कंसेप्ट नंबर सेकंड, जो कि आपका क्या है, कंसेप्ट नंबर सेकंड क्या है आपका, कंसेप्ट नंबर सेकंड है मेरे भाई 270 माइनस थीटा, हाँ 270 माइनस थीटा। चलिए रेशियोस लिखिए अपने, हाँ रेशियोस क्या है आपने, साइन थीटा, थीटा की जगह पे क्या है आपका 270 minus theta, correct, cos theta 270 minus theta, हाँ टेन, टेन दो सौ सत्तर माइनस थीटा, cosec 270 minus theta, sec 270 minus theta, हाँ cot cot 270 minus theta equal में क्या होगा? तो मैंने क्या बताया भाई, डरना नहीं है, सबसे पहले देखना QUADRANT कौन सा, इससे ये पता चलेगा माइनस की वैल्यू आएगी या प्लस की। तो QUADRANT आपका थर्ड है और थर्ड QUADRANT में आपका टेन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव, बाकी आपके क्या हो जाएंगे सारे निगेटिव, बाकी आपके सारे हो जाएंगे निगेटिव। चलिए इसके बाद ये ध्यान रखना है कि सेकंड बात, ये 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन। तो देखिए मेरे भाई ये 90 का क्या है, ऑड मल्टीपल, और ऑड मल्टीपल पे अपने ये किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएंगे। समझ पाए ना? तो साइन इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, कॉस थीटा। हाँ कॉस थीटा कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, साइन थीटा। टेन का हो जाएगा कॉट थीटा, क्योंकि ये अपने आप कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो रहे हैं, क्योंकि ये सारे 90 के ऑड मल्टीपल हैं। कॉसेक किसमें चेंज हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री अपने सेक थीटा में, सेक किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉसेक थीटा में, और कॉट किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री टेन थीटा में। बात समझ में आया ना? बहुत ही बेहतरीन। ये बात हो गई थर्ड QUADRANT की। अब चलते हैं भाई, मूव करते हैं फोर्थ QUADRANT में। हाँ फोर्थ QUADRANT में चलिए पढ़ते हैं QUADRANT नंबर फोर्थ। हाँ चलो, तो QUADRANT नंबर फोर्थ आपका कौन सा है? ये वाला QUADRANT होता है आपका, फोर्थ QUADRANT आपका ये होता है। और इसकी रेंज क्या होती है, 270 डिग्री से हाँ 360 डिग्री तक, ये इसकी रेंज की बात हो जाती है। और इसमें पॉजिटिव माइनस कौन होता है? हाँ फोर्थ QUADRANT में आपका हाँ कॉस थीटा और इसका रेसिप्रोकल होता है सेक थीटा। हाँ ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे रेशियो क्या हो जाते हैं, निगेटिव। चलो इसको प्रूफ के साथ समझते हैं। तो कीजिए छोटा आप, और छोटा करके यहाँ मेरे भाई साइड में लगा लो। देख पा रहे हैं, एज्यूम कर पा रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन। चलिए ट्रिपलेट लेते हैं, ट्रिपलेट के माध्यम से ये आपको समझा पाएंगे हम। ये आपका ले लिया मैंने थ्री, हाँ फोर और ये।
तीन चार पाँच का ट्रिपलेट बन गया। हाँ तीन चार पाँच का ट्रिपलेट। और इससे पहले याद कीजिए अपना क्या होता था, पंडित बद्री प्रसाद, इनके बिना आप कर नहीं पाएंगे सही से। हाँ, हर हर बद्री। सेक थीटा और कॉसेक थीटा पॉजिटिव, बाकी आपके सारे निगेटिव। तो वो कौन से होते हैं आपके? बेस अपॉन हाइपो, ये वैल्यू आपकी पॉजिटिव रहनी चाहिए, बाकी आपके सारे निगेटिव रहेंगे। हाँ, ये निगेटिव और ये वाला पार्ट भी आपका निगेटिव, करेक्ट। चलिए ये दोनों पार्ट आपके निगेटिव रहेंगे, है ना, ये पार्ट आपका निगेटिव, निगेटिव रहना चाहिए ना, तो निगेटिव करिए आप, निगेटिव, ये भी आपका निगेटिव। ओनली आपका बेस अपॉन हाइपो मतलब क्या, कॉस थीटा और सेक थीटा आपको पॉजिटिव रहने चाहिए। चलिए देखते हैं इसमें कैसे हो पाएगा। चलिए बेस और हाइपो आपका पॉजिटिव रहना चाहिए। चलिए तो जाहिर सी बात है आपको ये दोनों माइनस हो गए तो ये, ये माइनस और ये प्लस होगा, तो ये वाला तो आपका प्लस की वैल्यू ही निकलेगा, करेक्ट। इसके बाद बेस आपका ये है, ये क्या है, थ्री आपका बेस है, जो कि बेस आपका क्या है, पॉजिटिव, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे है। हाँ ये देखिए वाई के माइनस में है, वाई डैश में है, तो ये माइनस का हो जाएगा फोर। तो समझ पाए ना, base upon hypo, base upon hypo, यही केवल दो वैल्यू ऐसी हैं जो कि अपने आप में प्लस की हैं। तो समझ पाए ना, कॉस थीटा और सेक थीटा आपके केवल पॉजिटिव रहेंगे। इसके बाद रेंज क्या थी इसमें, दो सौ सेवन, दो से, टू सेवेंटी माइनस, टू सेवेंटी degree से लेके तीन सौ साठ डिग्री तक, ठीक है। तो इसको दो पार्ट में आपको ब्रेक करके करना पड़ेगा ना। देखिए जो इसकी रेंज है ना, रेंज, रेंज कितनी है, टू सेवेंटी डिग्री से थ्री सिक्सटी डिग्री तक, थ्री सिक्सटी डिग्री तक। बात समझ पाया ना, बहुत ही बेहतरीन। तो इसको टू पार्ट में कैसे ब्रेक करके आप पढ़ेंगे, तो देखिए एक तो हो जाएगा आपका टू सेवेंटी प्लस थीटा और सेकंड हो जाएगा आपका तीन सौ साठ माइनस थीटा, क्योंकि तीन सौ साठ से इसका ज़्यादा का एरिया नहीं इसको चाहिए ना, पॉसिबल ही नहीं है, क्षमता ही नहीं इसको, हाँ जो उसको वो झेल पाए। चलिए सबसे पहला पढ़ते हैं कंसेप्ट नंबर फर्स्ट, फोर्थ वाले में कंसेप्ट नंबर कौन सा पढ़ेंगे, फर्स्ट, कंसेप्ट नंबर फर्स्ट। इसमें कौन सा कंसेप्ट है आपका, देखिए ये आपका पहला कंसेप्ट, ये आपका दूसरा कंसेप्ट। इसमें पहला कंसेप्ट आपका two seventy, two seventy plus theta, correct. चलिए रेशियोज लिखिए अपने, हाँ रेशियो, चलिए। हाँ रेशियो लिखिए, साइन थीटा, साइन थीटा की जगह पे क्या है, two seventy plus theta, correct. Sine theta cos theta, cos two seventy minus plus theta plus अभी ये plus theta, tan two seventy plus theta, हाँ cosec two seventy plus theta, sec two seventy plus theta equal में क्या होगा, हाँ कॉट 270 प्लस थीटा। चलिए, तो मैंने क्या कहा, सबसे पहले तो आप देखिए QUADRANT कौन सा, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो QUADRANT कौन सा है आपका, फोर्थ, और फोर्थ QUADRANT में आपका ओनली कॉस थीटा, कॉस थीटा और सेक थीटा आपका पॉजिटिव, बाकी आपके भाई मेरे सारे क्या हो जाएँगे, निगेटिव, करेक्ट, बाकी आपके सारे हो जाएँगे निगेटिव। इसके साथ साथ आपको देखना है ये जो आपका रेंज दी गई है ये 90 का ऑड मल्टीपल या इवन मल्टीपल है। तो 270 जो है भाई मेरे ये 90 का ऑड मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल, ये 270 है जो 90 का ऑड मल्टीपल, ऑड मल्टीपल में अपने रेशियो कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाते थे, करेक्ट। चलिए, तो साइन अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होगा क्योंकि ये 90 का ऑड मल्टीपल है, तो ये साइन किसके कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होता है, कॉस थीटा के कॉम्प्लीमेंट्री में। कॉस किसमें चेंज हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री, साइन थीटा में। टेन अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉट थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा और कॉसेक हो जाएगा सेक थीटा में, करेक्ट, और सेक हो जाएगा आपका कॉसेक थीटा में और कॉट हो जाएगा आपका टेन थीटा अपने कॉम्प्लीमेंट्री टेन थीटा में। बात समझ में आई? अब फोर्थ QUADRANT का ही कंसेप्ट नंबर सेकंड पढ़ेंगे, हाँ, जो कि क्या है, 360 माइनस थीटा, हाँ 360। चलिए नेक्स्ट पेज में चलते हैं इसको, कंसेप्ट नंबर सेकंड, हाँ कंसेप्ट नंबर सेकंड, जिसमें आप क्या देख रहे हैं, 360 माइनस थीटा। चलिए इसको दो पार्ट में आपको ब्रेक करना था, पहला तो आप पढ़ चुके हैं, ये आपका क्या है सेकंड। चलिए तो पहले लिखते हैं क्या, रेशियोस, बहुत ही जरूरी है। तो रेशियोस कितने थे आपके, चलिए सिक्स रेशियोस थे ना, नाम लिखते थे ना, साइन 360 माइनस थीटा, या 360 को आप जीरो भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में, नेक्स्ट आप दिखाएँगे, सिक्स। चलो।
Sine 360 minus theta, हाँ, कॉस 360 माइनस थीटा, हाँ, tan 360 minus theta, cosec, cosec 360 minus theta, sec 360 minus theta, cot 360 minus theta. Equal में क्या होगा? हाँ, इक्वल में क्या होगा? चलिए, तो मैं आपको ये आपको न्यू चीज़ और बताना चाह रहा हूँ कि ये देखिए मेरे भाई, 360 को आप जीरो डिग्री तो भी लिख सकते हैं, क्या जीरो डिग्री भी तो लिख सकते हैं। ऐसे देखो, अभी आपने इसने स्टार्ट कहाँ से किया था? जीरो डिग्री से, और पूरा घूमता हुआ घूमता हुआ कहाँ आ गया? फिर से पूरा आ गया 360, मतलब कहाँ जीरो से स्टार्ट किया तो फिर से कहाँ पूरा चक्कर घूम लिया, तो क्या 360 मतलब क्या हो गया? जीरो, करेक्ट। तो 360 is equal to zero degree के फॉर्म में आ गया ना, समझ पाया ना, बहुत ही बेहतरीन। तो देखो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, क्योंकि मेरे भाई देखिए ये क्या हो जाएगा आपका जीरो, हाँ जीरो डिग्री, तो ऐसे लिख सकते हैं ना, sine zero minus theta, sine zero minus theta, तो फाइनली बचा क्या आपका ये साइन माइनस थीटा, करेक्ट। आया सिमिलरली ये क्या बचेगा आपका कॉस माइनस थीटा, करेक्ट। ये आपका क्या हो जाएगा टेन माइनस थीटा, ये हो जाएगा आपका कॉसेक माइनस थीटा, ये हो जाएगा आपका सेक माइनस थीटा, ये कॉट माइनस थीटा। समझ में आना भाई मेरे क्यों किया ऐसे। चलिए अब इसके बाद मैंने क्या कहा, आप ये चेक कीजिए कि 90 का ऑड मल्टीपल है इवन मल्टीपल है, ठीक है। और इसी के साथ इससे पहले ये चेक कीजिए कि कौन सा QUADRANT का है, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो भाई मेरे ये QUADRANT नंबर फोर्थ की बात हो रही है, हाँ QUADRANT कैसे पता चलेगा, ये रेंज लिखी है ना, इससे आपको QUADRANT का पता चल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको प्रूफ के साथ बताया भी है रेंज। तो QUADRANT नंबर फोर्थ में आपका कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव होता है, हाँ कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव होता है, बाकी आपके क्या हो जाएंगे, बाकी आपके सारे निगेटिव। चलिए बाकी आपके सारे निगेटिव। इसके बाद आप ये चेक कीजिए कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। तो देखिए मेरे भाई यहाँ से ये तो क्या हुआ 90 का इवन मल्टीपल, ये 90 का क्या है इवन मल्टीपल। देखिए ना 360, और जब आप 90 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा?
फोर आएगा, और जो कि फोर आपने यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव वैल्यू है ना, पॉजिटिव वैल्यू है, तो इसीलिए पॉजिटिव वैल्यू पे नो चेंज। तो साइन का साइन ही रह जाएगा, क्या हो जाएगा, as it is sine theta. Sine 90 minus theta क्या हो जाएगा, sine theta minus theta present कर रहा है, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर्थ QUADRANT को। हाँ, ये cos theta as it is हो जाएगा आपका कॉस थीटा, करेक्ट। ये हो जाएगा आपका टेन थीटा, ये हो जाएगा आपका cosec theta as it is. Even पे नो चेंज, इवन पे रेशियोस नो चेंज अपने कॉम्प्लीमेंट्री पे, as it is sec theta, ये भी एज इट इज आ जाएगा कॉट थीटा। भाई ये बात हो गई अपनी QUADRANT के बारे में, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब तरीके से, हाँ नॉन स्टॉप हम बिना ब्रेक के पढ़ते हुए आ गए। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप समझ भी पा रहे होंगे। एक से दो बार भाई आप क्लास, एक बार आपको एक बार और क्लास रिपीट करनी पड़ेगी। सारे आपको कंफ्यूजन कहीं भी अगर क-, इतना भी कंफ्यूजन हुआ, एक बार फिर से क्लास आप बैक कीजिए, फिर से आप देख लीजिए, टू एक्स की स्पीड पे देख लेना, सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि बिल्कुल बेसिक से भाई आपको बताया गया है, हाँ एकदम बिल्कुल बेसिक से बताया गया है। स्टार्ट कहाँ से किया था फिर से रिकॉल कर लेते हैं। QUADRANT कंसेप्ट अपना स्टार्ट हुआ था चतुर्थांश, जिसमें हमने बहुत ही बेसिक तरीके से समझा, हाँ ये कोऑर्डिनेट एक्सेस बना के समझा, X, X dash, Y, Y dash, इधर वैल्यू प्लस की ऊपर प्लस की, इधर माइनस नीचे माइनस। इसके अकॉर्डिंग हमने इसको क्या समझा, रेंज भी देखी, हाँ रेंज कितनी थी, जीरो डिग्री से 360 डिग्री तक, पर्टिकुलर सबकी रेंज अलग-अलग बांट की भी देख ली, बंटवारा कर दिया, हाँ कि आपका दायरा भाई यहाँ तक है और इस दायरे में आप अपने रेशियो को किंग बना सकते हैं, बाकी दूसरे वाले दायरे पे वो क्या बन जाएगा, इसका किंग नहीं रहेगा फिर वो, क्योंकि वो अपने एरिया में केवल किंग है, दूसरे एरिया में दूसरा किंग है। हाँ इस वाले में इसकी वैल्यू कौन सी किंग है, टेन और कॉट किंग है, और ये आपका कॉस और सेक किंग है, करेक्ट। पर्टिकुलर अलग-अलग कंसेप्ट समझने से पहले हमने आपको क्या बताया, कॉम्प्लीमेंट्री, जो कि आपको विथ ग्राफ के माध्यम से समझाया, जो कि आपको भूलना नहीं है। कॉम्प्लीमेंट्री अपने किस में कन्वर्ट होगा, साइन अपने कॉस में, टेन अपने कॉट में, सेक अपने कॉसेक में, ऐसे आपको लिख के बता दिया। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट आपको कंसेप्ट बताया कि न-, अगर 90 का ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएंगे, करेक्ट। सेकंड क्या लिखा है, अगर 90 का इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज, हाँ तो नो चेंज, नो चेंज। इसके बाद QUADRANT समझा विथ प्रूफ के साथ कि सारे फर्स्ट QUADRANT में सारे रेशियोज आपके पॉजिटिव क्यों होते हैं, ट्रिपलेट के माध्यम से आपको समझा दिया।
करेक्ट। इसके बाद सेकंड QUADRANT देखा, हाँ, सबसे पहले आपको दो चीज़ों को याद रखना है, QUADRANT कौन सा, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा, करेक्ट। सेकंड बात आपको ये याद रखनी है कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। इवन मल्टीपल पे नो चेंज, इवन मल्टीपल पे ये रेशियोज अपने कॉम्प्लीमेंट्री में नहीं चेंज होंगे। अगर ऑड मल्टीपल हुआ 90 का, जो कि ये ऑड मल्टीपल है, तो ऑड मल्टीपल पे अपने ये रेशियो अपने ही कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट होकर चेंज हो जाते हैं, करेक्ट। चलिए, और ये बात आप यहाँ पे याद रखना कि इसको रेसिप्रोकल में मत चेंज कर देना, ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होंगे QUADRANT कंसेप्ट में, जो कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने अलग-अलग करके सभी पार्ट को समझा विथ प्रूफ के साथ, है ना। इसके बाद चलिए एक क्वेश्चन आपको देते हैं ये होमवर्क के लिए, और जिसका हो जाए कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी नेक्स्ट क्लास से अपना एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, और एक बार रिपीट कर लेना जो आपको ये आज पढ़ाया गया है, करेक्ट। बाकी ये सारा कुछ आपको मिल जाएगा पीएनजी पीडीएफ फॉर्म में आपको अपने इस टेलीग्राम पे, और टेलीग्राम का लिंक आपको मिलेगा कहाँ पे, यूट्यूब चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँगे, वहाँ पे आपका यूट्यूब का लिंक आपको दिख जाएगा, उसमें टच करना है और ज्वाइन हो जाना है। बहुत ही लाभ आपको मिलेगा, आपको बहुत ही अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपको दिए जाएँगे उसमें। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके होंगे पीडीएफ फॉर्म में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, करेक्ट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye, जय हिंद।